हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आप सभी को कृष्ण जन्माष्टमी की हार्दिक शुभकामनाएँ। आज मैं आप लोगों के लिए श्री कृष्ण janmaashtmi special thali लेके आई हूँ, जो कि आपको बहुत पसंद आएगी। तो उसमें बहुत सारे व्यंजन बने हैं, तो जो भी आपको अच्छा लगे वो बना सकते हैं। तो आगे बढ़ने से पहले अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि नोटिफिकेशन आपको जल्दी मिल सके। तो सबसे पहले मैं बनाऊंगी पंचमेवा खीर, जिसके लिए हमने पैन में घी डाल दिया है एक से डेढ़ चम्मच, और ये लिया मखाने। तो इनको हमें फ्राई करना है अच्छे से क्योंकि ये कुरकुरे हो जाएं। और इसमें कद्दूकस किया हुआ नारियल और कुछ काजू और कुछ बादाम और किशमिश भी है। तो सबको हमें धीमी आंच पे इस तरह से फ्राई करना है ताकि ये कुरकुरे भी हो जाएं और ये जले भी नहीं। इसका आपको खास ख्याल रखना है। तो बिल्कुल धीमी आंच पे इसे थोड़ा सा घी डाल के और हल्के हाथों से इसे चलाते रहना है। तो ये दो से तीन मिनट में अच्छे से कुरकुरे सिक जाएंगे। क्योंकि और अगर आपको ऐसे बनाने में प्रॉब्लम होती है तो आप इसे हल्का सा मिक्सी में दरदरा कर सकते हैं, क्योंकि मैंने साबुत ही बनाया है। खाने में साबुत बनाओ तो ज़्यादा टेस्टी लगता है। और हमने इसे फ्राई करके प्लेट में निकाल लिया है। अब हम चाशनी बनाने की तैयारी करते हैं। तो हमने लिया है सौ ग्राम चीनी। जैसे आपने दो सौ ग्राम चीनी लिया है तो मैंने दो सौ ग्राम चीनी शायद लिया है, हाँ दो सौ ग्राम चीनी सॉरी। और उसमें सौ ग्राम पानी ऐड करते हैं। तो जो सौ ग्राम पानी हम डालेंगे तो इसको हम बराबर चलाते रहेंगे। और जब हम हमारी चीनी घुल जाती है तो उसको दो से तीन मिनट तक और पका लेना है। तो देखिए एक तार की चाशनी हमारी बन चुकी है। तो हमारा जो चाशनी है वो बनकर तैयार हो गया है। अब हम ड्राई फ्रूट्स जो है उसको आप थोड़ा दरदरा कर सकते हैं। तो मैंने ऐसे ही डाल दिया क्योंकि जब ये साबुत होते हैं तो खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। और जैसे ही इसको थोड़ा सा आप चलाएंगे, देखिए अच्छे से मिक्स कर लेना है, और नहीं तो जैसे उतारेंगे तो जमने लगता है। तो बस आपको एक प्लेट में घी लगा लेना है और घी लगा के उसी में इसको पलट लेना है। तो अगर आपको मतलब नए नए बना रहे हैं तो आप इसको हल्का सा दरदरा कर दीजिए तो बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होगी। और इसको हमने देखिए घी लगा के रखा हुआ था पहले से, और अच्छे से इसको थोड़ा सा दबा दबा के सेट कर देना है और इसे आपको दस मिनट के लिए फ्रिज में रख देना है। तो फ्रिज में जब हम रख देंगे तो ये अच्छे से जम जाएगा, जिससे कि ये जो पीस होंगे वो अच्छे से निकल पाएंगे। और वही देखिए तो हमने फ्रिज में रख दिया है, इसे अब बस रख देती हूँ, अभी रखा नहीं है। और फ्रिज से मैं इसको दस मिनट में निकाल लेती हूँ। तो फ्रिज से निकालने के बाद इसको हम चार टुकड़ों में कट करेंगे। देखिए बड़े-बड़े मतलब पीस निकालना है तो हमने कट कर लिया है। अब हम इसको थाली में सजाने के लिए एक कटोरी में भर के रख देते हैं। और अब हम बनाएंगे पंचमावा खीर, जो कि प्रसाद में बहुत ज़रूरी होती है। तो सबसे पहले हमने पैन में एक चम्मच घी डाल दिया है और इसमें हमने डाला मखाने। तो पंचमेवा नाम ही है तो इसमें पंचमेवा ज़रूर चाहिए। तो मतलब मखाने, काजू, बादाम, किशमिश, कद्दूकस किया हुआ नारियल, तो जो भी मेरे पास था वो हमने यूज़ किया है। आपको जो पसंद हो वो आप डाल सकते हैं।
तो मखाना है तो इसमें थोड़ा सा घी ज़्यादा पड़ता है। जब तक कुरकुरा ना हो जाए तब तक हमें इसे धीमी आंच पे अच्छे सेक लेना है अच्छे से। तो मेरे मखाने जो हैं वो सिक चुके हैं और नारियल है इसको भी धीमी आंच पे थोड़ा सा कुरकुरा कर लेना है, क्योंकि खीर में जब ये कुरकुरे जाएंगे तो करंची अच्छे लगेंगे और ऐसे ही कच्चा आप डाल देंगे तो ये जो खीर होगा आपका तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। और ये काजू थोड़ा सा कटा हुआ काजू और बादाम कटा हुआ और चिरौंजी। किशमिश को मैं अलग से फ्राई करूँगी, क्योंकि इसके साथ अगर किशमिश को भी फ्राई कर दिया तो वो जल जाएंगे। तो इसे भी बिल्कुल धीमी आंच पे फटाफट फ्राई कर लेना है। तेज़ आंच में बिल्कुल नहीं करें, नहीं तो ये बहुत जल्दी जलने लगेगा, क्योंकि बहुत सॉफ्ट होते हैं काजू बादाम, इनको बिल्कुल भी आंच नहीं चाहिए। देखिए फटाफट हमने फ्राई कर लिया और अब हम किशमिश डालेंगे। किशमिश को बिल्कुल धीमी आंच पे एक मिनट तक इसको हल्का सा जब तक थोड़ा सा ऊपर आ जाए, फूल जाए, तब बस इसे हमने निकाल लिया। बहुत ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं करना है आपको, बिल्कुल धीमी आंच पे इन ड्राई फ्रूट्स को फ्राई करना है ताकि जले नहीं। अब हमने पैन में डाल दिया है दूध, तो आधा लीटर दूध हमने डाल दिया है और चीनी बिल्कुल थोड़ा सा डालना है, तो मैं दो चम्मच के करीब चीनी डाल रही हूँ, क्योंकि पंचमेवा खीर है तो इसमें चीनी की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। थोड़ा सा इलायची पाउडर हमने डाल दिया है, जो भी फ्लेवर आपको पसंद है आप यूज़ कर सकते हैं। और जैसे ही दूध में बॉयल, दूध में उबाल आने लगे, वैसे ही सारे ड्राई फ्रूट्स को हम एक साथ मतलब देखते थोड़े थोड़े देर पे थोड़ा थोड़ा करके डाल देंगे और फटाफट इसे पका लेना है। और बहुत ही जल्दी आपकी जो पंचमेवा खीर है आप कृष्ण भगवान के लिए झटपट बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो जैसे ही थोड़ा सा एक दो मिनट इसे पकाना है, देखिए थोड़ा आंच ज़्यादा हो गई है इसमें, मतलब वो आने लगा भाप इसका, तो कैमरे में लग रहा है इसलिए ऐसा दिख रहा है। तो हम किनारे को छुड़ाते हुए देखिए हमने खीर को झटपट बनाकर रख दिया है एक बाउल में। अब हम नेक्स्ट तैयारी करते हैं। तो खीर हमारी रेडी हो गई है। अब हम बनाएंगे साबूदाना की खीर, जो कि आपको बनाने में बहुत आसानी होगी। तो सबसे पहले पैन में थोड़ा सा घी डालेंगे और साबूदाना को जो है आपको चार घंटे पहले भिगो देना है। मैंने चार घंटे पहले साबूदाना को भिगो दिया था। तो जब आप इस तरह से खीर बनाएंगे तो आपकी खीर झटपट बनकर तैयार हो जाएगी। अगर नहीं भिगोते हैं तो खीर को बनाने में बहुत प्रॉब्लम होती है। तो जब चार घंटे पहले भिगोते हैं तो ये जो साबूदाना है हमारा भूनते भूनते ही ये पक जाता है। तो दूध जब डालेंगे तो दूध में पाँच मिनट के अंदर आपकी खीर बनकर तैयार हो जाएगी। और अगर आपको और भी जल्दी बनाना है तो इसको मिक्सी जार में थोड़ा सा पीस दें और पीस के भिगोएंगे तो आपकी टेस्टी खीर और अच्छी जल्दी से बनकर तैयार हो जाएगी। तो दूध डाल दिया हमने, तो आधा लीटर के करीब दूध डाला है।
और इसे हम चलाते हुए बराबर पका लेंगे ताकि मतलब किनारे पे चिपके नहीं और उसको किनारे जो चिपकता रहे उसको हमें छुड़ाते हुए अच्छे से पका लेना है। तो झटपट से आपकी खीर बनकर तैयार होगी। इसमें हमने दो चम्मच चीनी डाला, थोड़ा सा इलायची पाउडर डाल दिया। चीनी की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है क्योंकि पानी नहीं डाला है हमने, सिर्फ दूध में ही पकाया है। तो थोड़ा सा चीनी डालेंगे स्वादानुसार और दूध जो है जल जाता है तो अपने आप ही मीठा हो जाता है। तो हमारी देखिए खीर कितनी कम बनकर तैयार हुई क्योंकि दूध गाढ़ा हो गया और आधा दूध इसमें जल गया है। तो खीर हमारी बनकर रेडी है। अब हम नेक्स्ट बनाएंगे, दूसरे प्रसाद की तैयारी करते हैं जो कि बनाना सबसे आसान है, पंजीरी। पंजीरी सबसे पहले हम क्या करेंगे, मोटा दरदरा आटा हमें लेना है और घी हमने डाल दिया एक चम्मच। घी आप इसमें ज़्यादा से ज़्यादा डाल सकते हैं, लेकिन थोड़ा कम डाला है हमने। और एक कप आटा है, मोटा दरदरा जो लड्डू का आटा होता है उसकी पंजीर बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। तो सबसे पहले आप घी बाद में भी डाल सकते हैं, मैंने बोला, लेकिन जब हम घी में आटे को फ्राई करते हैं तो उसका जो टेस्ट होता है काफ़ी अच्छा हो जाता है। अगर आप आटे को ऐसे सूखा भूनते हैं और बाद में घी डालते हैं तो उसका जो टेस्ट होता है उतना अच्छा नहीं होता। तो हम धीमी आंच पे इसको, तेज़ आंच में बिल्कुल भी नहीं फ्राई करना है, बिल्कुल धीमी आंच पे इसे धीम अच्छे से फ्राई कर लेना है जब तक कि इसका कलर चेंज नहीं हो जाता। और जैसे ही इसका कलर चेंज हो जाएगा वैसे ही हम आटे को एक प्लेट में अलग निकाल लेंगे। और ये पंजीरी तो झटपट से बनकर तैयार होती है, तो आप ये प्रसाद आसानी से बना सकते हैं। तो देखिए कितना सुंदर हमारे आटे का कलर हो गया है और इसको हमने एक छोटी सी प्लेट में निकाल लिया है। अब हमें इसमें चीनी, तो आपको जो भी पसंद है चीनी, गुड़ गुड़ भी डाल सकते हैं, पाउडर गुड़ डाल सकते हैं। मैंने साबुत चीनी डाला है, पाउडर शुगर भी डाल सकते हैं। और ये पंचमेवा है जिसमें कि काजू, बादाम, किशमिश और कद्दूकस किया हुआ नारियल और मखाना, इनको हमने पहले से घी में फ्राई करके रख दिया था। वीडियो लंबा ना हो इसलिए हमने इस तरह बनाया है। तो ड्राई फ्रूट्स को आप हल्का सा फ्राई कर लें, कच्चा बिल्कुल नहीं डालना है। और कच्चा डालेंगे तो कच्चे कच्चे दांत में अच्छा नहीं लगेगा, थोड़ा सा फ्राई करेंगे तो वो कुरकुरा हो जाएगा। और इसे डालकर बस हमें मिक्स कर लेना है। तो मेरा जो पंजीरी है झटपट से देखिए कितनी जल्दी बनकर तैयार हो गई। आप इसे ज़रूर ट्राई करें, भगवान के प्रसाद में ज़रूर बनाएं और जो कि बहुत जल्दी बनकर तैयार होती है। अब हम बनाएंगे पंचामृत, जो कि बहुत ज़रूरी होता है हर प्रसाद में हमारे हिंदू धर्म में। तो सबसे पहले हमने इसमें एक गिलास दूध डाला है, एक पाव के करीब, और चीनी दो से तीन चम्मच चीनी डाल दिया हमने। और जैसे आपने इसमें एक पाव दूध डाला है तो आपको आधा पाव दही डालना है, उसका आधा। तो अगर सौ ग्राम दूध डालते हैं तो उसमें पचास ग्राम दूध डाल दें और एक चम्मच चीनी, और इसको अच्छे से मिक्स कर दें। और फिर इसमें भी बहुत सारी चीज़ें पड़ेंगी जो कि पूजा में हमारी यूज होती हैं।
तो ड्राई फ्रूट्स को हमने पहले से फ्राई करके रखा हुआ है, पंचमेवा जो कि वही काजू, बादाम, किशमिश, मखाना और कद्दूकस किया हुआ नारियल। इसको हमने कच्चा बिल्कुल भी नहीं डालना है, अगर फ्राई करके डालेंगे तभी वो खाने में अच्छा लगेगा प्रसाद। तो थोड़ा सा घी में फ्राई करके पहले से रख लें और फिर हम इसको धीरे धीरे सारे ड्राई फ्रूट्स को इसमें डाल देते हैं और इसमें फिर डालेंगे तुलसी पत्ता जो कि पंचामृत में बहुत ज़रूरी होता है। थोड़ा सा गंगा जल हमने पहले से ही डाल दिया था, हम बताना भूल गई। और हनी, दो चम्मच हनी डाल दिया और देखिए मेरा पंचामृत बनकर झटपट तैयार हो गया। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें श्री कृष्ण जन्माष्टमी पे, जो कि झटपट से बन जाता है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और प्रसाद मतलब सबसे महत्वपूर्ण प्रसाद भी ये होता है। तो अब मेरा पंचामृत भी बन गया। अब हम बनाएंगे माखन मिश्री, जो कि कृष्ण भगवान का बेहद पसंद था। तो सबसे पहले हमने ये मेरे घर का बना हुआ माखन है, आप घर का लिया हुआ बना हुआ माखन लेंगे तो सबसे अच्छा रहेगा। अब आधी कटोरी माखन लिया है और इसमें मिश्री, आप बड़ा मिश्री भी ले सकते हैं जो साबुत आता है। मैंने छोटे दाने लिए हैं ताकि मिक्स करने में आसानी हो और खाने में भी आसानी हो, प्रसाद चढ़ाने में भी। तो हमारा देखिए माखन मिश्री भी बनकर तैयार हो गया। तो इस तरह से आप झटपट प्रसाद जो है बनाकर तैयार कर सकते हैं बिना किसी मेहनत के। तो हमारा छः तरह का प्रसाद बनकर तैयार है। आपको इसमें से जो भी पसंद आए वो आप झटपट बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो आप सभी को जो भी पसंद आए वो आप ट्राई कर सकते हैं। और जाते जाते आप सभी को एक बार फिर janmaashtami की हार्दिक शुभकामनाएं और thank you.